हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Civics का lecture video लेकर आ चुका हूं। हमारे 8th standard के लिए आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Indian Judicial System। दोस्तों, इसके पहले हमने इस चैप्टर की शुरुआत की थी ऑलरेडी और आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है। तो लेक्चर नंबर 1 में हमने डिस्कस किया था कि जो जुडिशियल सिस्टम है ये एग्जैक्टली होता है क्या, कुछ इंट्रोडक्शन वाली बातें हमने डिस्कस की थी। जुडिशियल सिस्टम मतलब क्या होता है? न्यायालय का सिस्टम, यानी कि हमारे देश में किस प्रकार न्याय होता है, अलग-अलग चीजें होती है। जो हमने पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर देखा था जुडिशियरी सिस्टम का कि, कि किस प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और क्या-क्या फैसला सुनाया जाता है, ये हमने लेक्चर नंबर 1 में देख लिया। तो प्लीज जाके आप लेक्चर नंबर 1 भी देख लेना। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है जिसमें हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के बारे में। सुप्रीम कोर्ट कौन होते हैं ये हम डिस्कस करेंगे, उनके क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, ठीक है ना, कौन सी बॉडी इसमें आती है और कौन अपॉइंट करता है जजेस को इसमें, ये सब बातें हम डिस्कस करेंगे। और आज का वीडियो एंड तक देख लेना। और साथ ही में दोस्तों आपको बता दूं कि आज मेरी थोड़ी सी हेल्थ इशू चल रही है, ठीक है, तो उस तरीके का एफिशिएंसी और जोर से मैं नहीं बात कर पा रहा हूँ, थोड़ा सा कोल्ड एंड बाकी प्रॉब्लम चल रहा है, तो प्लीज़ उस चीज़ को कंसिडर कर लेना दोस्तों, ठीक है ना। कोशिश कर रहा हूँ बहुत अच्छी तरीके से बोलने की, लेकिन प्लीज़ आपको समझ में आ जाएगा, इतना मैं कोशिश करूँगा बहुत अच्छी तरीके से समझेगा, तो आप थोड़ा सा कोप अप कर लेना, ठीक है। और साथ में आप प्लेलिस्ट को चेक करते रहो, प्लेलिस्ट में आपके बाकी के वीडियोस प्रेजेंट है पहले से ही, तो अच्छे से पढ़ाई करते रहो। और अगर आपके स्कूल बंद है अभी फिलहाल में, जैसे कि नोटिस आया था आपको कि maharashtra गवर्नमेंट से स्कूल एंड कॉलेजेस बंद करने के लिए, तो अगर आपके स्कूल बंद है वाकई में तो आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाओ और अच्छे से पढ़ाई करते रहो। स्ट्रैटेजी कैसे फॉलो करना है उसका एक वीडियो मैंने जस्ट एक दिन पहले अपलोड किया हुआ है, आप जाके देख लो टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, एक वीडियो डाला हुआ है, तो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक पे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्या है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट क्या है, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट की अगर हम बात करें, कल हमने डिस्कस किया था, लेक्चर नंबर 1 में भी डिस्कस किया था हमने कि Supreme Court is the highest body of the highest body of the judicial system. Judicial system जो हमारे इंडिया में है उसका क्या है, हाईएस्ट बॉडी। अब ये जो हाईएस्ट बॉडी है, क्यों बोला जाता है हाईएस्ट बॉडी? जैसे कि आप जानते हो कि आपने बहुत सारे मूवीज देखे होंगे, बहुत सारे सीरियल्स देखे होंगे, बहुत सारी चीज़ें सुनी होगी। तो नॉर्मली कोई भी फैसला, सबसे पहले हम लोग कोई भी छोटा मोटा केस जो होता है वो नॉर्मली सेशन कोर्ट्स में होते हैं, ठीक है, सेशन कोर्ट्स हो गया, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे कोर्ट्स होते हैं। फिर अगर थोड़ा बड़ा लेवल का फैसला है, कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज है, तो उसको हाई कोर्ट तक लेके जाते हैं और हाई कोर्ट जो होते हैं, जो जजेस होते हैं, वो शायद कुछ फैसला सुनाते हैं। अब वो फैसला पे आपको तकलीफ है तो आप अपील कर सकते हो उस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा कोर्ट होता है जिसमें एक्सट्रीम लेवल तक आप जा सकते हो और सुप्रीम कोर्ट से अगर आपके खिलाफ अन्याय हो रहा है तो आप उनको जाके आपकी आवाज़ वहाँ पे जो है वो आप उठा सकते हो कि यार मुझे न्याय नहीं मिल रहा है, मुझे न्याय दो। या फिर अगर आपको कुछ क्रिमिनल है जिनको बोलते हैं ना क्राइम करने के बाद भी अगर छूट मिल जा रही है तो उसके खिलाफ भी केस आप कर सकते हो। तो ये एक हाईएस्ट बॉडी होता है। अभी जो सुप्रीम कोर्ट जो होते हैं ना, इनके जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं? Chief justice of India. इनके जो हेड होते हैं वो होते हैं chief justice of India. Shortcut तरीके से हम लोग सीजेआई बोलते हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है, ये उसके हेड होते हैं। और इसको अपॉइंट कौन करता है? इसको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट द्वारा, ठीक है ना। जितने भी अदर जजेस होते हैं, ठीक है ना, अदर जजेस भी होते हैं, इनको भी प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। मतलब मेन कौन है? प्रेसिडेंट है, जो इन जजेस को अपॉइंट करते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से। क्योंकि क्या होता है ना कि अगर कोई पार्लियामेंट में या फिर चलो पार्लियामेंट कोई बात जाने दो, या फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर इनको अपॉइंट करेगी तो एक तरीके से पॉलिटिकल सिचुएशंस क्रिएट हो जाएगा, पॉलिटिकल ड्रामा हो सकता है। तो इस चीज़ को देखते हुए प्रेसिडेंट जो है वो डिसाइड करता है कि कौन जो है जज बनेगा सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है ना। उनके लिए भी कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, जैसे मैंने हमने आपको बताया भी है बहुत बार और बहुत सारे ऐसी चीज़ें डिस्कस की है। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होते हैं, नॉर्मली हाई कोर्ट्स वगैरह में भी क्या होता है कि बहुत सारा आ, काम करने के बाद जो जज है वो एकदम सीनियर लेवल पे चले जाते हैं, एक्सपीरियंस उनको काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो वो लेवल पे जो भी जजेस होते हैं उनको काफ़ी एक्सपीरियंस मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट का जज जो है बनाया जाता है और चीफ जस्टिस जो है वो बनाया जाता है, ठीक है। अब ये जो जुडिशरी सिस्टम होता है, सबसे पहली बात तो इनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं होता है कि आपको ये काम करना है। प्रेशर मतलब क्या होता है, जैसे कि हम कोई कंपनी में काम करते हैं तो जो बॉस होता है, जो मैनेजर होता है, हम पे एक प्रेशर बना के रखता है कि तेरे को ये काम आज के आज ही कंप्लीट करके देना है, मुझे ये प्रोजेक्ट आज ही कंप्लीट करके चाहिए, तो एक प्रेशर होता है। तो वैसा इनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं होता, ये अपने हिसाब से टाइम ले सकते हैं, ठीक है, प्रेशर कोई नहीं होता है। कि इंडिपेंडेंस जो है ना जुडिशरी सिस्टम का, वो मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि अगर वो इंडिपेंडेंट तरीके से सोचेंगे काम करेंगे तो वो फैसला बहुत बहुत अच्छी तरीके से और बिना किसी डाउटफुल तरीके से सुना सकते हैं, ठीक है ना। और इसीलिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना हमारा, जो संविधान है, इसने बहुत पहले ही ये सब चीज़ के ऊपर अपना प्रोविजंस लिखा था। बहुत सारे आर्टिकल से बहुत सारे प्रोविजन है, प्रावधान है जो लिखे गए हैं कि किस प्रकार से वो फैसला सुनाएंगे, किस प्रकार से उनके क्या क्या अथॉरिटीज मिली हुई है, ठीक है। तो क्या क्या प्रोविजंस है हम डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। प्रोविजंस फॉर जजेस, प्रोविजंस क्या क्या प्रोविजंस है, तो नॉर्मली बात करें there are so many provisions, लेकिन सबसे पहला जो आ जाता है कि हमारा जो जजेस है उनको अपॉइंट करने के लिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है उसको क्रॉस करना पड़ता है, ठीक है ना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। अब वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें कि वो कहीं ना कहीं इस फील्ड में एक्सपर्ट होने चाहिए। क्या होने चाहिए? वो एक्सपर्ट होने चाहिए, या तो वो क्या हो, हाई कोर्ट के जज रहे हो, ठीक है ना, बहुत लंबे समय से हाई कोर्ट के जज रहे हो, तब जाके उनको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाएगा। ऐसा थोड़ी ना कि मेरे को उठा के जज बना दिया, ठीक है ना, मैंने तो इंजीनियरिंग की पढ़ाई की हुई है तो मेरे को उठा के जज बना देंगे तो मैं तो कुछ भी फैसला सुनाऊंगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो नॉर्मली उस फील्ड में जिसको एक्सपीरियंस है, जो बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज है, उन लोगों को वहाँ पे चीफ जस्टिस बना सकते हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट का जो जज है वो बना सकते हैं। एंड साथ ही में कुछ ऐसे होते हैं जो एडवोकेट होते हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाता है। जैसे कि आपको पता है ना कि कुछ क्रिमिनल लॉयर्स होते हैं, कुछ एडवोकेट्स होते हैं जो बहुत सालों से प्रैक्टिस करते चले आ रहे हैं, पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल से वो एडवोकेट है और उनको इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि वो जज को भी फेल कर सकते हैं, मतलब इतना नॉलेज हो गया है, तो उनका भी प्रमोशन होते होते वो जज बन सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट तक वो जज बन सकते हैं। तो इस प्रकार के कई सारे प्रोविजंस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है कि वो बन सकते हैं, ठीक है ना। अब जैसे मैंने बोला कि जो जजेस होते हैं, जितने भी जजेस होते हैं उनको कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो हमारे भारत देश के प्रेसिडेंट रहेंगे वो उनको अपॉइंट करेंगे। और इसके वजह से क्या होता है कि कोई भी पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी का खतरा जो है वो टल जाता है। जैसे कि समझ लो कि कोई एक पार्टी है, एक्स वाई जेड नाम की पार्टी है, उसने अपनी तरफ से जज लाया, तो उसके पार्टी के खिलाफ जो भी कुछ केसेस रहेंगे वो तो हटा देगा, बोलेगा ये तो मेरी पार्टी का केस है, मैं तो नहीं देखूंगा। तो ऐसा नया ना हो तो इस प्रकार से जो है ना एक निष-, निष्पक्ष जांच जैसे बोलते हैं हम लोग, उस प्रकार से प्रेसिडेंट जो है वो जज को अपॉइंट करते हैं, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का इसमें रोल नहीं होता है। फिर अगर हम बात करें कि जो जजेस होते हैं उनको अपने पोस्ट से कोई नहीं हटा सकता, उनका जो टेन्योर होता है समझ लो पाँच साल का है, तो जो पाँच साल का दस साल का मतलब ऐसा कुछ फिक्स नहीं होता है, तो जो टेन्योर होता है, जो उनका टाइम स्पैन होता है ना, उनको कोई नहीं हटा सकता। और आपको एक चीज़ बता दूं कि जो जजेस होते हैं उनका जो रिटायरमेंट का जो एज होता है, ठीक है ना, जो रिटायरमेंट का जो एज होता है, तो सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सु-, सुप्रीम कोर्ट का सिक्सटी फाइव ईयर्स तक रिटायर नहीं हो सकते, मतलब पैंसठ साल तक का अलाउ है। अगर आप पैंसठ साल के हो चुके हो उसके बाद ही आप रिटायर हो जाओगे सुप्रीम कोर्ट में। और वही हाई कोर्ट की अगर बात करें तो हाई कोर्ट में होता है सिक्सटी टू ईयर, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अगर कोई सुप्रीम कोर्ट का जज है तो वो पैंसठ साल तक आराम से अपना जॉब कर सकता है, आराम से वो जज बन के रह सकता है, उसको कोई नहीं हटा सकता। ब-, अ, हाई कोर्ट है तो सिक्सटी टू ईयर्स तक उसको कोई नहीं हटा सकता। इस प्रकार से चीजें जो होती है, ठीक है। और साथ ही में इन जजेस के बारे में कोई भी डिस्कशन पार्लियामेंट में नहीं हो सकती। जैसे आपको पता है पार्लियामेंट्री हाउस होते हैं, लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है, जजेस के बारे में कोई बात नहीं कर सकता। ये सब चीज़ जो है बहुत ज़्यादा सीक्रेट भी रखी जाती है और बहुत ज़्यादा, मतलब सीक्रेट तो नहीं बोल सकता, लेकिन बहुत ज़्यादा डिस्कशन इनके बारे में कभी ज़्यादा नहीं होता है। और साथ ही में कोई भी जज अगर कोई फैसला सुनाता है तो उनके बारे में पर्सनल क्रिटिसिज्म नहीं होगा। कोई भी जजेस अगर फैसला सुनाया तो उनके बारे में पर्सनल क्रिटिसिज्म, जैसे कि आपको पता ही है कि समझ लो मैं एक जज हूँ, मैं एक जज हूँ और मैंने इस व्यक्ति का एक्स वाई जेड नाम का मेरे सामने व्यक्ति है, उसको मैंने दोषी मान लिया और उसको मैंने फांस-, फांसी की सजा सुना दी। अब उसके चाहने वाले लोग रहेंगे, उसके सपोर्टर्स रहेंगे, वो मेरे पे आके चढ़ जाएंगे कि तूने क्यों फैसला सुनाया, मेरे को मार देंगे। इस प्रकार का चीज़ें जो है इसके ऊपर रोक लगाई गई है कि आप कोई भी जज के ऊपर पर्सनल तरीके से अटैक नहीं कर सकते अगर उसने कोई फैसला सुनाया। उसने जो फैसला सुनाया वो कोई गुस्से में आके थोड़ी सुनाया, उसने सब सबूत और दलीलों के हिसाब से ही फैसला सुनाया है। तो ये सब चीज़ जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रावधान बनाया गया है कि कोई भी पर्सनल क्रिटिसिज्म जजेस के ऊपर नहीं होना चाहिए। और कोर्ट में अगर कोई मिसबिहेव करता है, जज की बात नहीं सुनता है, जज के खिलाफ कुछ बोल रहा है, तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत जो है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत जो भी जज रहेंगे वहां पे वो उनको जेल में डलवा सकते हैं या फिर उनको उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। आपने सुना होगा बहुत सारी मूवीज में जब कोई वकील या फिर कोई, अ, अदालत में कहीं पे भी कोई आदमी खड़ा होके बहस करने लगता है तो जज क्या बोलता है, बैठ जाओ अच्छे से, नहीं तो आपके खिलाफ मैं अभी ये कर दूंगा, ठीक है ना, कार्रवाई कर दूंगा, आपको मैं अभी इसी वक्त जेल में डलवा सकता हूँ। ऐसा जज लोग बोलते हैं क्योंकि उनके पास वो पावर है। अगर कोई जज की बात नहीं मानेगा तो जज तो मेन आदमी है ना यार, आप उनकी बात नहीं सुनोगे तो उसको तो गुस्सा आएगा, तो वो क्या कर देगा, जेल में डलवा देगा आपको, बिकॉज वो रूल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, वो रूल को बनाया गया, इस प्रकार से वो चीज़ें हैं। क्लियर है। और पार्लियामेंट में जैसे मैंने बोला कि कोई भी डिस्कशन जो है वो नहीं हो सकता, ठीक है ना। बट एक चीज़ है कि अगर कोई जज अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं निभाता है, अपना काम सही तरीके से नहीं करता है, किसी एक का फेवर ज़्यादा कर रहा है, तो उसको हटाने का भी एक, एक जो है वो प्रावधान बनाया गया है, ठीक है ना, कि जो पार्लियामेंट वगैरह जो है वो एक तरीके से अगर वो सब चीज़ नोटिस करते हैं तो वो जजेस को रिमूव कर सकते हैं। ऐसा नहीं है ना जज बैठा है और उसको पैंसठ साल तक कोई निकाल ही नहीं सकता, भले ही वो गलत काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर वो गलत काम कर रहा है तो उसको रिमूव कर सकते हैं, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखाया गया एक प्रोसीजर होता है, ठीक है ना, वो इंपीचमेंट माना जाता है, उसका प्रोसीजर को फॉलो करके ये रखा जाता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा फंक्शंस की बात कर लेते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट्स होते हैं उनके फंक्शंस क्या होते हैं। वैसे बहुत सारे फंक्शंस तो आपको ऑलरेडी पता है कि सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, एक तरीके से ये भी एक कोर्ट है जो क्या करता है, फैसला सुनाता है। आप किस चीज का फैसला सुनाएगा, जैसे कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके पास होता है कि वो जो डिस्प्यूट्स होते हैं उसको वो सेटल करे। अब जैसे कि आपको पता है कि अभी कुछ बहुत सारा चीज़ें चल रहा था मंदिर एंड मस्जिद को लेके, इस प्रकार से कई सारी चीज़ें हो रहा था। तो ये क्या है, पब्लिक इंटरेस्ट की बात है। तो जब भी कोई पब्लिक इंटरेस्ट की बात रहेगी जिसमें आम आदमी इन्वॉल्व है, ठीक है, तो लोग कहाँ जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे कि आप ही फैसला सुनाओ कि कौन सही है कौन गलत है, और जो सुप्रीम कोर्ट फिर फैसला सुनाएगी वो सबको मानना पड़ेगा। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट का जो दर्जा है वो सबसे टॉप लेवल पे होता है, ठीक है ना। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टीज है, उनको उन्होंने कुछ काम किया और लोगों ने उसके खिलाफ आंदोलन कर दिया, ठीक है ना, तो वो जो आंदोलन है उसका जो पिटीशन होगा वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट देखेगा कि यार ये तो गलत हो रहा है, आप वो ऑर्डर देगा। किसको ऑर्डर दे सकता है, वो गवर्नमेंट को भी ऑर्डर दे सकता है, वो प्राइम मिनिस्टर को भी ऑर्डर दे सकता है। इतना पावरफुल होता है सुप्रीम कोर्ट जो होता है, वो इतना पावरफुल होता है कि वो गवर्नमेंट को ऑर्डर दे सकता है कि आपको ये नहीं करना, ये हटा दो, ये बिल वापस ले लो, ये नहीं होगा, ये पास नहीं होगा। इस प्रकार से वो चीज़ें उसके हाथ में होती है, ठीक है। तो चाहे वो सेंटर की बात हो चाहे वो स्टेट लेवल की बात हो, हर एक को वो क्या कर सकता है, एक तरीके से सेटल्स को डिस्प्यूट कर सकता है। साथ ही में ऑर्डर दे सकता है, जो भी रेगुलरिटी अथॉरिटीज है उसको वो ऑर्डर दे सकता है प्रोटेक्शन के लिए, जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं, जो पीपल के, जो आम आदमी के जो निजी अधिकार होते हैं, अगर वो पूरे नहीं हो रहे तो उसके खिलाफ वो ऑर्डर दे सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट का ये भी फंक्शन आ जाता है। सब नोट डाउन करते जाओ, मैं लिखा नहीं रहा हूँ, मेरे आज हेल्थ ठीक नहीं है तो एनर्जी लेवल बहुत कम है, जैसा कि आप देख सकते हो, मैं बोल पा रहा हूँ बहुत मुश्किल से, तो प्लीज जो बोल रहा हूँ उसको नोट डाउन भी करते जाओ, ठीक है। तो ये सब चीज जो है सुप्रीम कोर्ट करता है। इसके अलावा कई सारे क्रिमिनल एक्टिविटीज जो उसके <coughs> उसके जो नीचे वाले कोर्ट में अगर फैसला नहीं हो पाता है या फिर फैसला होता है लेकिन उतना क्लियरली नहीं हो पाता है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास वो भी अधिकार है कि वो जो फैसला जो नीचे से ऊपर की तरफ आया है, यानी कि जो लोअर कोर्ट से हायर कोर्ट तक आया है, उसका फैसला वो सुना सकता है अच्छे लेवल पे। और साथ ही में जो लोअर कोर्ट जैसे मैंने बोला, ठीक है ना, और साथ ही में वो अपना डिसीजन का भी वो रिव्यू कर सकता है। समझ लो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था ऑलरेडी, एक एक फैसला जो है सुना दिया था कि ये इंसान दोषी है, लेकिन बाद में कुछ ऐसे वापस से अपील की जाती है, वापस से सबूत पेश की जाती है, तो हो सकता है वो सबूत जो बाद में पेश किया जाए वो सच हो, तो उसके खिलाफ वो अपने डिसीजन को भी रिव्यू कर सकता है और वो डिसीजन को पलट भी सकता है। तो इस प्रकार का पावर भी सुप्रीम कोर्ट के पास होता है, वो फंक्शन हो गया उनका, ठीक है। और प्रेसिडेंट जो है ना वो कोर्ट से एडवाइस मांग सकता है, क्योंकि प्रेसिडेंट ने ही जो जजेस है उनको अपॉइंट किया है, तो प्रेसिडेंट को अगर कुछ राय चाहिए होता है कुछ भी चीज़ के पब्लिक वेलफेयर के point of view, public interest के पॉइंट ऑफ व्यू, तो वो कोर्ट से सजेशन मांग सकता है कि आपका क्या विचार है। जैसे अभी कोविड का केसेस बहुत बढ़ रहा है, तो जैसे कि अभी गवर्नमेंट ने कुछ रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी तो देखेगा ना कि भाई गवर्नमेंट तो कुछ कर ही नहीं रहा है, ये तो सिर्फ जैसा रिस्ट्रिक्शंस लगाना चाहिए वैसा नहीं लगा रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास भी पावर है कि वो ऑर्डर दे सकता है कि आपको रिस्ट्रिक्शंस लगाना पड़ेगा, नहीं तो पब्लिक इंटरेस्ट की बात है। तो पब्लिक इंटरेस्ट की जब भी बात आएगी, पब्लिक वेलफेयर की जब भी बात आएगी, तो सुप्रीम कोर्ट उसमें दखल अंदाजी कर सकता है और वो अपना फैसला जो है वो सुना सकता है। ठीक है, क्लियर है। और जहां पे भी नेसेसरी एडवाइस करना हो वो कर सकता है, गवर्नमेंट को भी कर सकता है, प्रेसिडेंट को भी कर सकता है। क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बस यही था आज का छोटा सा वीडियो, ठीक है। एंड uh, उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करूंगा, लेकिन और भी टॉपिक्स हमारे इस चैप्टर में बचे हुए हैं, जैसे हम uh, फटाफट से आपके लिए लेक्चर नंबर थ्री लेकर आ जाएंगे, जिसमें हम लोग ना हायर कोर्ट्स की बात करेंगे। आज जैसे सुप्रीम कोर्ट्स के बारे में, सुप्रीम कोर्ट्स के बारे में हमने बात किया, उसी प्रकार लेक्चर नंबर थ्री में हम हायर कोर्ट्स की बात करेंगे कि क्या होता है हायर कोर्ट्स, कौन जजेस को अपॉइंट करता है वहाँ पे, और साथ ही में उनका फंक्शंस क्या होता है, ये सभी चीज़ हम डिस्कस करेंगे हमारे लेक्चर नंबर थ्री में। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना, ठीक है। आज आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करता हूँ दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर से कर देना अपने दोस्तों के साथ, शेयर करो, बताओ कि कितना बेहतरीन चीज़ें आपने आज सीखी है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, फंक्शन सीखा है, तो प्लीज़ शेयर कर दो। एंड साथ ही में फर्स्ट टाइम अगर चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.